hello Bachcho, aj ke video में हम देखेंगे एक्सरसाइज यानी अभ्यास कार्य, जो रेनबो यूपी board की कक्षा 8 की किताब है इंग्लिश की, उसका लेसन नंबर है ये 8 और पाठ का नाम है the misile man of India. Doctor APJ Abdul Kalam के बारे में इस पाठ में बताया गया है। तो इस पाठ के हम इस video में प्रश्न उत्तर कंप्लीट करेंगे। बच्चों video ko poora dekhe और ध्यानपूर्वक देखें। करते हैं प्रारंभ। पहले लिखा है comprehension question. Question number 1, answer the following question. इसका अर्थ होता है कि जो नीचे क्वेश्चन दिए हुए हैं उनका आंसर आप लिखिए। तो आपकी किताब का जो पहला क्वेश्चन है वो क्वेश्चन ए पढ़ेंगे। When and where was APJ Abdul Kalam born. When means कब एंड वेयर मीन्स कहाँ, वाज मीन्स थे, एपीजे अब्दुल कलाम बॉर्न मीन्स पैदा हुए। एपीजे अब्दुल जो अब्दुल कलाम थे हमारे देश के राष्ट्रपति, तो वो कहाँ और कब पैदा हुए थे, ये आंसर देना है। तो इसका आंसर हम लिख देंगे APJ Abdul Kalam was born on 15 October 1931। कहाँ हुए थे? रामेश्वरम में, इन तमिलनाडु। ये रामेश्वरम कहाँ पड़ता है? तमिलनाडु में पड़ता है, तो वहाँ ये पैदा हुए थे। Question number B, what did he do to help his family. What means क्या, did he वह डू करते थे, टू हेल्प मीन्स सहायता, his family अपने परिवार की वो सहायता करते थे। क्या अपने परिवार की सहायता करते थे? इसका आंसर लिखेंगे ही कैसे करते थे या <clears throat> तो इसका आंसर हम लिख देंगे he sold. He means by sold means बेचते थे। टेमरिंड मीन्स होता है इमली और सीड्स मीन्स बीज, इमली के बीज, एंड मीन्स और newspaper to support his family, अपने परिवार की सपोर्ट करने के लिए वो इमली के बीज और न्यूज़पेपर बेचते थे। Question number C, name two research organisation where he work. ऐसे दो सेंटर बताइए, अनुसंधान बताइए जहां वो कार्य करते थे। तो इसका आंसर हम लिखेंगे, पहला उनका था defence research and development organisation. तो जो पहला इसको हिंदी में हम कहें तो यह हमारा रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन, डेवलपमेंट विकास संगठन, ऐसे इनका ये संगठन ये था। दूसरा था इंडियन सैटेलाइट रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, मतलब इसरो, I S R O, इसकी शॉर्टकट इसरो कहते हैं। इसको हिंदी में कहेंगे भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। तो इन दोनों में ये कार्य करते थे। Question number D, Name the book in which he maintain his dream of making India developed country. मतलब भारत एक विकसित देश बने, इस पर उन्होंने जो उनका क्या सपना था, तो कौन सी किताब उन्होंने लिखी थी वो पूछा जा रहा है। तो इसका आंसर हम लिखेंगे India 2020, India 2020 a vision for the new millennium, ये उन्होंने बुक लिखी थी। Question number E, list the awards by which APJ Abdul Kalam was honoured. Abdul Kalam को जो पुरस्कार प्राप्त हुए थे वो बताइए। तो इसका हम आंसर लिखेंगे, उनको पहला मिला था पद्म भूषण 1981 में, पद्मा विभूषण ये 1990 में, पद्म भूषण और पद्म विभूषण ये दोनों मिले थे। इसके बाद Bharat Ratna, Indira Gandhi award for national integration, ये पुरस्कार इन्हें मिले थे। आगे पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ई एफ है ये, why is doctor Kalam known as the missile man of India. Missile man उनके लिए क्यों कहते थे, भारत के मिसाइल मैन क्यों कहा जाता था? तो doctor Kalam is known as the missile man of India for his work ballistic missile and launch vehicle technology. तो इसका जो आंसर लिख देंगे हम। आगे आता है हमारा वर्ड पावर, ये आपकी किताब में दिया हुआ है वर्ड पावर। तो इसका क्वेश्चन नंबर 1 है, उसमें आपके लिए कंप्लीट वर्ड करने हैं ये। तो हमने ये कंप्लीट कर दिए, जो ब्लैक कलर से लिखे हुए हैं ये आपके, आपको लिखना है। हमारा पहला ए लिखा है तो यहाँ अग्नि लिख जाएगा, यहाँ लिखा जाएगा पृथ्वी, नांग और आकाश और त्रिशूल, ये मिसाइल के नाम है। आगे पढ़ते हैं, आगे देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर 2 है ये आपका, इसमें पढ़ेंगे क्या है, choose the correct words from the brackets to fill in the blanks. ये हमारे जो ब्रैकेट में लिखे हुए हैं वो हमें वाक्य में लिखना है। ये देख रहे हैं आप ये। तो पहला हमारा सेंटेंस है with a book, with a blank, यहाँ ब्लैंक भर जाएगा, face she said my पर माई पर्स इज एम्प्टी, तो यहाँ ब्लैंक भर जाएगा। दूसरे वाले में प्रिंसिपल भर जाएगा, प्रिंसिपल। थर्ड वाले में लिटिल भर जाएगा और फोर्थ वाले में यूनिटी, यूनियन यूनिटी दोनों भर जाएगा ये यूनिटी और यूनियन। और फोर्थ वाले में हैंडसम एंड ब्यूटीफुल, ये आप भर लेंगे। अगला क्वेश्चन है लैंग्वेज प्रैक्टिस, इसमें fill in the blanks with the correct degree of adjective भरना है यहाँ पे। तो यहाँ पहला वाला बीरबल वाज क्लेवर, चतुर थे, देन द अदर मिनिस्टर्स, ये क्लेवर का क्लेवर हो जाएगा, क्लेवर, ये देख रहे हैं आप। इसके Everest is the highest, high का क्या भर जाएगा, highest peak in the world. China is a big country, big रहेगा। Supriya is the tallest girl, tall का टेलेस्ट हो जाएगा in class. James 2 years older than me, old का ओल्डर भर जाएगा। आगे पढ़ते हैं ये देख रहे हैं कैसे भरना है। Question number two, add L Y to the word given in the box to form adverb and choose the correct adverb to make meaningful, meaningful sentence. ये हमें जैसे क्विक दिया है तो एल वाई जोड़ दिया तो क्विकली हो जाएगा, ही रैन क्विकली। तो ये हमें इसमें एल वाई जोड़ना है। जैसे कि my grandmother prays silently, the sun was shining brightly, the must drive carefully, she writes very neatly, the soldier fought bravely.